स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और कमेंट में हर हर महादेव ज़रूर लिखें। सावन में इन पांच वस्तुओं को लाए घर, शिव कृपा से धन में होगी वृद्धि। सनातन धर्म की मान्यताओं में सावन को सबसे पवित्र महीनों में से एक माना गया है। भगवान शिव की आराधना करके उन्हें प्रसन्न करने के लिए यह महीना सबसे उत्तम माना गया है। शिव जी को प्रसन्न करने के लिए शिव जी की प्रिय वस्तुओं को घर लाकर आप उनकी कृपा का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। आइए जानते हैं कौन सी है ये प्रिय वस्तुएं जिनको लाना शुभ माना जाता है। गंगा जल। गंगा को शिवजी ने अपनी जटाओं में धारण किया हुआ है। ऐसा माना जाता है कि सावन के महीने में घर में गंगाजल जरूर लाए, उनकी विशेष कृपा प्राप्त होती है। सावन के महीने में कांवड़िए भी गंगाजल लाकर शिवजी को अर्पित करते हैं, इसलिए सावन के महीने में घर में गंगाजल लेकर आए। रुद्राक्ष। रुद्राक्ष का सीधा संबंध भगवान शिव से माना जाता है। रुद्राक्ष को भगवान शिव का अंश माना जाता है। भगवान शिव के जहां आंसू गिरे वहां पर रुद्राक्ष पैदा हुआ था। सावन के महीने में रुद्राक्ष को घर में लाने से आपके घर में शुभता बढ़ती है। सावन के महीने में मंदिर में लाकर रुद्राक्ष रखें। भस्म। शिवजी को भस्म बेहद प्रिय है, इसलिए सावन के महीने में शिवजी पर भस्म चढ़ाए। शिवलिंग पर भस्म चढ़ाने से भगवान शिव बेहद प्रसन्न होते हैं। ऐसा करने से शिवजी की कृपा पूरे घर के लोगों को प्राप्त होती है।
त्रिशूल। त्रिशूल को भगवान शिव का प्रतीक माना जाता है। सावन के महीने में यदि आप शिव जी को प्रसन्न करना चाहते हैं तो घर में चांदी का त्रिशूल लाकर पूजा घर में रखें। ऐसा करने से आपको शिव जी की कृपा प्राप्त होती है। अगर आप चांदी का त्रिशूल नहीं ला सकते तो तांबे का भी लाकर अपने घर में रख सकते हैं। नाग नागिन का जोड़ा। भगवान शिव को नाग विशेष रूप से प्रिय है, जो उनके गले में आभूषण के रूप में शोभायमान रहते हैं। हिंदू धर्म की मान्यताओं में घर में नाग नागिन का जोड़ा रखना बहुत अच्छा माना जाता है। इसे घर के मुख्य द्वार के नीचे दबा दे, रुके हुए काम बन जाएंगे और आपके घर में धन की बरकत होगी। हरहरमहादेव, ओम नमः शिवाय।